अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है जी आप सबके? मैं खैरियत से, अल्लाह पाक आप सबको भी अपने हिफ्ज़ अमान में रखे जी, आमीन। आज मैं लेकर हाजिर हूँ जी आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार डिफरेंट से dessert की रेसिपी जो कि chocolate से हम बनाने वाले हैं। ख़ासतौर पर ये रेसिपी बच्चों की तो बेइंतहा फेवरेट होती है। हम chocolate pudding बनाना इसमें बताएंगे बहुत ईजी तरीके से और बिल्कुल ही डिफरेंट सा ये मीठा बनकर तैयार होता है, बहुत सी टेस्टफुल सा बनता है। एक बार लाजमी ट्राई कीजिएगा, यकीनन ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। चलें जी अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स हैं जी हमारी रेसिपी के। यहाँ पे मैंने फैमिली पैक कैंडी बिस्किट का लिया है, आप कोई सा भी बिस्किट जो आपको पसंद हो यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है चॉपर में डालकर। आधा किलो यहाँ पे हम दूध यूज़ करेंगे, फुल क्रीम मिल्क है, बॉयल करके ठंडा कर लिया है। दो टेबल स्पून यहाँ पे कोको पाउडर यूज़ करेंगे, आधा कप चीनी यूज़ कर रहे हैं, हस्ब ज़रूरत chocolate चिप्स यूज़ करेंगे, क्रश की हुई chocolate और दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर है। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स हैं जी रेसिपी के। सबसे पहले जो हमने कैंडी बिस्किट को चूरा किया है इसको हम मोल्ड्स में लगा लेंगे। वन सर्विंग के तौर पे यहाँ पे मैं कर रही हूँ। अगर आपने किसी बाउल में बनाना है तो नीचे इस तरह से इसको अच्छी तरह से टैप करके हम लगाएंगे, एक लेयर सी बना लेंगे। वन सर्विंग में ये खूबसूरत ज़रा सा dessert लगता है, इसलिए मैं यहाँ वन सर्विंग में सर्व कर रही हूँ। और हल्के हाथों से इस तरह से हम इसको दबा लेंगे, बिल्कुल हल्के हाथों से इस तरह से कीजिएगा, इजीली ये सेट हो जाता है। मोल्ड हमारे बिल्कुल तैयार हैं। दूसरी तरफ जी मैंने पैन लिया है, इसमें डेढ़ कप दूध शामिल किया है और वन एंड हाफ टेबल टेबल स्पून यहाँ पे कॉर्नफ्लोर शामिल कर दिया है। अच्छी तरह से विक्स की मदद से चलाते हुए इसको तब तक पकाऊंगे जब तक अच्छा अच्छी तरह से गाढ़ा सा ये ना हो जाए। धीमी आंच पे ये तमाम प्रोसेस करना है, आंच बिल्कुल भी तेज़ नहीं कीजिएगा। और देखें जी ये थिकनेस आ चुकी है इसकी, क्योंकि अब ये मज़ीद पकेगा, ये मज़ीद थिक होता जाएगा और जैसे जैसे ठंडा होगा और मज़ीद थिक हो जाएगा। अच्छा जी, दूसरी तरफ जी हम तैयारी कर लेते हैं अपनी कैरमल की। यहाँ पे मैंने तीन टेबल स्पून चीनी ली है और हमने पैन में शामिल करके बिल्कुल हल्की धीमी आंच पर छोड़ दिया है। और देखें जी साइडों से कैरमल होना स्टार्ट हो चुकी है। बहुत धीमी आंच पे कैरमल कीजिएगा क्योंकि हमें ये सुर्खी माइल कैरमल चाहिए, तो इसके लिए बहुत धीमी आंच चाहिए। इस dessert का कलर पे बड़ा डिपेंड होता है, कलर का बहुत ध्यान रखना है ताकि ये दिखने में भी बहुत खूबसूरत सा हमारा dessert बनकर तैयार हो। ये देखें जी सुर्खी माइल ब्राउन कलर का हो चुका है हमारा कैरमल। ये कलर चाहिए सेम हमें। और फ्लेम ऑफ कर दिया है। एक से दो मिनट हम इस तरह से इसको थोड़ा कूल कूल डाउन होने देंगे और इसमें हम शामिल कर देंगे आधा कप दूध ताकि इसकी कुकिंग प्रोसेस रुक जाए थोड़ी देर के लिए। साथ ही जो हमने दूध और दूध और कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर जो बना कर रखा है वो थोड़ा थोड़ा सा इसमें शामिल करेंगे।
मुस्तकिल चम्मच चलाते रहेंगे इसके अंदर। देखें जी, हमारा बेहतरीन सा कैरमल तैयार हो चुका है और साथ ही यहाँ पे जो मैंने दूध और कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर बना के रखा था, वो भी इसमें शामिल कर दिया। अच्छी तरह से डाल के अच्छी तरह से चम्मच की मदद से चलाएँगे और देखें जी, कितना माशाल्लाह से प्यारा सा हमारा कैरमल का कस्टर्ड कैरमल कस्टर्ड तैयार हो चुका है। लम्स इसमें बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, जितना अच्छा ये स्मूथ होगा उतनी ही अच्छी आपकी कैरमल तैयार होगी। ये देखें जी, हमारा कैरमल कस्टर्ड बिल्कुल तैयार है। कैरमल पुडिंग कह लें या कैरमल कस्टर्ड कह लें। और थिकनेस अब ये देखें जी, ये है क्योंकि ये मज़ीद ठंडा होगा और मज़ीद ये गाढ़ा हो जाएगा। पहले से तैयार किए हुए मोल्ड्स में हम इसको इस तरह से शामिल करेंगे। चम्मच को इस तरह से उल्टा करके डालेंगे तो इसीलिए बहुत ही अच्छी तरह से आपका स्मूथ आपको चम्मच इसमें चलाना नहीं होगा। तीनों मोल्ड्स में इस तरह से मैंने डाल लिया है। अब दूसरी तरफ हम जी chocolate पुडिंग तैयार कर लेते हैं। दो के दो कप यहाँ पे मैंने दूध शामिल किया है। साथ ही मैंने हाफ टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर शामिल कर दूँगी। वो दो टेबल स्पून यहाँ पे हम कोको पाउडर शामिल करेंगे इसके अंदर और साथ ही हम यहाँ पे तीन टेबल स्पून चीनी शामिल की है। विक्स की मदद से अच्छी तरह से तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि दूध के साथ कोको पाउडर और जो हमने चीज़ें शामिल की हैं वो तमाम चीज़ें अच्छी तरह से यकजान हो जाए, कोई इसमें लम्स ना रहे। और इसको हम चूल्हे पर बिल्कुल धीमी आंच पर तब तक पकाएंगे जब तक अच्छी तरह से गाढ़ी ना हो जाए हमारी पुडिंग। ये बिल्कुल धीमी आंच पे ये प्रोसेस करना है, आंच बिल्कुल भी तेज़ नहीं करनी। और देखें जी, बेहतरीन सा गाढ़ा हो चुकी है हमारी पुडिंग को chocolate की। बॉयल आने के बाद भी मैंने पाँच से छः मिनट इसको पकाया है ताकि इसमें बिल्कुल अच्छी तरह से स्मूथ हो जाए। ये देखें जी, बिल्कुल तैयार है हमारी chocolate की पुडिंग। अब जो पहले से हमने कैरमल चॉक कैरमल पुडिंग डाल के रखा था उसके ऊपर मज़ीद इस तरह से हम chocolate की एक लेयर लगाएंगे। chocolate पुडिंग इस तरह से लेयर लगाएंगे, इससे इससे इसकी खूबसूरती में बेइंतहा इजाफा हो जाएगा। और जब ये कैरमल और chocolate पुडिंग को हम मिक्स करके खाएंगे तो बहुत ही टेस्टफुल और बहुत ही मज़ेदार ये गिज़र्ट लगेगा। देखिए जी, हमारा गिज़र्ट बिल्कुल तैयार है। इस तरह से कोको पाउडर को या तो डस्ट कर लीजिए, जैसे आपको डेकोरेशन पसंद हो, या फिर इस तरह से जिस तरह से मैंने chocolate क्रश करके रखी थी उसको इस तरह से स्क्रम्बल कर लेंगे हम। इस तरह चिल करके बिल्कुल पेश कीजिएगा। बहुत मज़ेदार, बहुत ही डिफरेंट सा ही मीठा बिल्कुल तैयार है। बहुत ईजी रेसिपी झटपट से तैयार हो जाती है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं मज़ीद इस तरह की वीडियोस बनाती रहूँ। ये तमाम प्रोसेस फ्री है, इसका कोई चार्ज नहीं होता। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।